सात्य बीते दो दस्वकों में गुजरात में सिक्षा के एक शेत्न में जो परिवर्तन आया है वो अभुद्पूर्व है 20 साल पहले हालत ये थी कि गुजरात में सो में से 20 बच्चे स्कूल ही नहीं जाते थे यहने पांचवा हिस्सा सिक्षा से भार रह जाता था और जो बच्चे स्कूल जाते थे उनमें से बहुत सारे बच्चे आठवी तक पहुंचते पहुंचते ही स्कूल छोड़ देते थे और इसमें भी दुरभा गये था कि बेटियों की स्तीती तो और खराब थी गाउं के गाउं ऐसे थे जहां बेटियों को स्कूल नहीं भेजा जाता था आदिवासिक छेत्रों में जो थोड़े बहुत पढ़ाई के केंद्र थे बहां साइंस पढ़ाने की सुविधाय तक नहीं थी और मुझे खुशी है मैं जीतु भाई को और उनकी टीम की कलपक्ता को विशेस रुप से बढ़ाई देता हूं साइद आप महां से देख रहे हैं ते क्या हो रहा है मंच पर समझ नहीं आया होगा लेकि मेरा मन करता है मैं बता दू हमना जे बालों को मने मल्या ये बालों को हता जे रे 2003 मां पहलो शाला प्रवेस्वसव करयो होतो अने हुँ आदिवासी गामों मा गयोतो 40-45 डिगरी गर्मी अती 13-14 जुन्ना इदिवसो हता अने जे गाम मा बालों को नू ओछा मोच्छू सिक्षन चे न दिकरियों नू ओछा मोच्छू सिक्षन ये गाम मा गयोतो अने पहली बार एगाम मा में गयोतों तमार द्या बिक्षा मांग बायो चूँ अने मने तमे बिक्षा मा वच्छा नापो के महरे तमारी दिकरियने पणावी चे ने तमे तमारी दिकरियन पणाव शो अने ये पहला कारकम मा जे बालकोने हुँ आंगडी पकड़ी ने निशाले ले गयोतों ये बालकोना आजे मजे दर्शन करवानों अवसर मले अपड़े हुँ सवती पहला एमना माता पिताने बंदन करूँ शो कारण एमने मारी वातने स्विकारी हुँ तो शाड़ाए ले गयो पने एमने एन्ना महतमयने समझू अने एमने बालकोने जिटलू भणी शक्या एटला भणाया अने आजे पोताना पगपुरु भाथे ने अपनी पासे जोवा मलया मने ए बालकोने मलीने खासकरेनना माता पिताने बंदन करूँ अने गुजरात सरकार जितुपईने अभिनेंदर आपूजू कि मने आ बालकोने मलवानो अउसर मलेवा जे जेमने एकडियो भणावा मते आंगडि पकडिने लई जवानु मने सव भाग्या मड़ी होतो साथियो इन दो दसकों में गुजरात के लोगों ने अपने राज में शिक्षा व्यवस्ता का काया कल्प करके दिखा दिया है इन दो दसकों में गुजरात में सवा लाग से अधीक नए क्लासरूम बने, दो लाग से जादा सिक्षक भरती किये गए मुझे आज भी वो दिन याद है, जब शाला प्रवेसोत्सव और कन्या केणवनी वो महोसव उसका आरंब हुआ था प्रयास यह था कि बेटा बेटी जब पहली बार स्कूल जाएं तो उसे उत्सव की तरह मनाया जाएं, परिवार में उत्सव हो, महले में उत्सव हो, पुरे गाउं में उत्सव हो, क्योंकि देश की नई पीडी को हम सिक्षित और संसकारित करने का आरंब कर रहे हैं मुख्यमंत्री रहते हुए, मैंने गाउं गाउं जाकर, खुद सभी लोगों से, अपनी बेटियों को स्कूल भेज़दे का आगरह किया था और प्रणाम ये हुआ है, कि आज गुजरात में करीब करीब हर बेटा बेटी स्कूल पहुचने लगा है, स्कूल के बाद अब कॉलेज जाने लगा है